हेलो दोस्तो मेरा नाम है संदीप आप देख रहे है टैप सेजिन आटो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं रिवाल्ट आरवी 400 का जो रिजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम है उसका टेस्ट करने वालो तो यहां पर दोस्तो हमारे यहां पर एक जगे है टूंगा रिश्वर यहां पर दोस्तो काफी स्टीफ और स्लोब देखने को मिलता है तो हम लोग टेस्टिंग करने वाले कि इसमें क्या रिजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम से मेरा बैटरी चार्ज होता है कि नहीं तो आपको पता होगा कि अगर आप जोर से स्पीड में गाड़ी को चलाते हो ब्रेक करते हो तो उस टेम पर आपका बैटरी चार्ज होता है तो देखते है कि नहीं यहां पर एक और चीद मैं आपको मेरा पहले का भी एक्स्पिरिंश शेर करूंगा मैं दूसरी बार यहां पर आया हूँ जो नियर बाय रेते हैं उनको पता होगा काफी जाता चड़ान है यह और काफी कच्छी रोड है और कुछ इस तरीके से आपका भाई गाड़ी पर बैट चुका है और मैं आपको दिखा देता हो कि कितना मेरा चार्ज है और कुछ इस तरीकी का यह स्टीफ स्लोप आला एरि यहाँ पर जिसके वरे से आपके बैटरी चार्ज होगी और कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो मैं गाड़ी चला रहा हूँ तो यहाँ पर दोस्तों यह मैं दूसरी बार आ रहा था इसके पहली भी मैं एक बार आ चुका हूँ एंड उस टेम पर मैं आकेला बैट था तो यहाँ पर गाड़ी पर वेट लगबग 130 किलो के असपस है और अभी वो रिकॉर्ड भी कर रहा है देख सकते हो कुछ इस तरीके से तो देखते हैं दोस्तों चार्ज होता ही कि नहीं एंड यहाँ पर दोस्तों अगर आप रिवार्ड के रिजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम को यूज करते हो और आपकी बैटरी चार्ज होती है कि नहीं डेफिनली कमेंट करके बताइए और जो भी नियरबाइ लोकेशन पर रहता है तो कमेंट करके बता दीजिए कि आप इस जगे पर आयो टूंगा रिश्वर तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज बोलना चाहता हो कि इस बार मैंने बैटरी को अच्छा खासा यूज किया लेकिन रिजनरेटरिक विरिकिंग सिस्टम मेरा काम नहीं किया और देख सकतो एक भी चार्ज बढ़ा नहीं तो दोस्तों यही था वीडियो वीडियो चेलेगे तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें प्रेस देबल एकन एंड फार्नली गास थेंक्स वाचिंग पीस आउट